आम आदमी पार्टी जो विषय लेकर आपके बीच आ रही है, वो निजी स्कूलों में लगातार बढ़ती फीस वृद्धि को लेकर है और जो निजी स्कूलों की मनमानी है, जिससे अभिभावक और जो जितने हमारे हिमाचल प्रदेश में निजी स्कूल में पढ़ रहे बच्चे हैं, उनके अभिभावकों में जो बोझ पड़ रहा है, उसको लेकर हम एक मामला उजागर करना चाहते हैं आपके माध्यम से और सरकार से मांग करना चाहते हैं, हिमाचल प्रदेश की जनता से मांग करना चाहते हैं कि आम आदमी पार्टी को एक मौका देकर उन सारी चीज़ों से वो हम उनको निजात दिलाने के लिए अग्रसर हैं। देखिए, बहुत दिनों से आम आदमी पार्टी ये मुद्दा उठा रही है कि निजी स्कूलों में जो फीस वृद्धि हो रही है, उसके ऊपर सरकार की कोई दबिश नहीं है। चाहे कांग्रेस हो, चाहे बीजेपी हो, हर बार पाँच पाँच साल ये हमेशा विधेयक की तैयारी करते हैं, बिल लाने की तैयारी करते हैं, लेकिन आखिर क्या कारण है जब ये ले होने की बारी आती है विधानसभा में या कैबिनेट में जाता है तो टर्न डाउन हो जाता है। इससे साफ ये पता चलता है कि जो कांग्रेस और बीजेपी का नेक्सस निजी स्कूलों के साथ एक निरंतर चल रहा है, जिससे कि जिसकी मार आम आदमी पार्टी और आम आदमी जो अभिभावक है उनको झेलनी पड़ रही है। हम दिल्ली के अंदर सात साल हो गए हैं, सात साल के अंदर जितने निजी स्कूल है, केजरीवाल जी ने सबके ऊपर अपनी दबिश कर रखी है। जो रेगुलेटरी उनकी है, पूरे सात साल में एक भी परसेंट उन्होंने फीस नहीं बढ़ने दी। और तो और जितने वहां पे हमारे स्कूल हैं वो अपने जो अभिभावकों को ये नहीं कह सकते कि आप ड्रेस कहाँ से लें, आप स्कूल का मटेरियल कहाँ से लें, किताबें कहाँ से लें, अन्य सामान जो स्कूल में बच्चों को इस्तेमाल होना है उसके ऊपर उनको खुली छूट है, जहां से उनको जितना डिस्काउंट ज़्यादा मिलता है वो खुले हैं, वहां से जाकर वो ले सकते हैं। आखिर हिमाचल प्रदेश में ऐसा क्यों नहीं है? अभी पंजाब के अंदर चंद ही दिन हमारी जो सरकार को बने हुए हैं और भगवंत मान जी हमारे जो मुख्यमंत्री हैं, उन्होंने बिल्कुल एक बहुत बड़ा फैसला लिया। निजी स्कूलों के ऊपर उन्होंने कह दिया कि कोई भी स्कूल वाला अभिभावक को ये नहीं कह सकता कि आपने फलां जगह से ड्रेस लेनी है, फलां जगह से किताबें लेनी है। आखिरकार हिमाचल प्रदेश में ऐसी क्या मजबूरियां हैं जो दोनों सरकारें हमेशा वादा करती हैं कि हम बिल लाएंगे, हम इनके ऊपर कुछ दबिश करेंगे और नहीं हो पाती। सीधा सीधा इनकी आपस में कॉकस है और ये सारे मिले हुए हैं। जितना जितना निजी स्कूल के जो लोग हैं उनका सीधा सीधा संपर्क जो है बड़े नेताओं के साथ है, चाहे वो कांग्रेस हो चाहे बीजेपी हो। इसी यही एक बहुत बड़ा कारण है कि हिमाचल प्रदेश के अंदर जो है जो अभिभावक बड़े परेशान हैं। अभी अभी कोरोना काल था, दो साल के अंदर जिन अभिभावक जो बेचारे फीस नहीं दे पाए, बहुत सी चीज़ें थी, लोगों की आमदनी रुक गई थी, लोग बेचारे खर्चा नहीं कर पा रहे थे, लोग प्राइवेट स्कूलों ने लोगों को बच्चे नहीं बैठने दिए एग्जाम में, उन्होंने कहा पहले फीस दीजिए तब हम आपको एग्जाम में बैठने देंगे, और सरकार मूक दर्शक कर बन के बैठ रही। हम हिमाचल प्रदेश की जनता से आह्वान करना चाहते हैं, आग्रह करना चाहते हैं कि दिल्ली की तर्ज पर, पंजाब की तर्ज पर एक बार आप पाँच साल का मौका हमें दीजिए, ताकि शिक्षा का सरलीकरण, शिक्षा में हम ये सारी चीज़ें ला सकें और निजी जो स्कूल है उन पर हम दबिश कर सकें और हिमाचल प्रदेश में भी जो शिक्षा की गुणवत्ता है और जो अभिभावकों पर बोझ पड़ रहा है उसको हम कम करेंगे। हम उन्हें ये विश्वास दिलाना चाहते हैं, आश्वासन देना चाहते हैं। तो हमारी उनसे करबद्ध प्रार्थना है कि एक पाँच साल का मौका आम आदमी पार्टी को दें ताकि ये जो इसको तोड़ा जा सके। और हम सरकार से मांग करते हैं कि अगर जल्द से जल्द उन्होंने इसके ऊपर कोई अपना ध्यान केंद्रित नहीं किया और अभिभावकों के लिए कोई राहत नहीं दी तो आम आदमी पार्टी इसके लिए जन आंदोलन करने से भी नहीं कोताही बरतेगी।